देश के सभी स्कूलों में योग और स्वास्थ्य, योगा एंड हेल्थ साइंस, इसको मैंडेटरी करने की मेरी, जो मेरी पीआईएल चल रही है, उस पर कोर्ट ने दिल्ली सरकार को, केंद्र सरकार के आयुष मंत्रालय को, केंद्र सरकार के शिक्षा मंत्रालय को और केंद्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय को नोटिस जारी किया है। सीबीएसई, आईसीएसई को भी नोटिस जारी किया है, एनसीईआरटी को भी नोटिस जारी किया है। हमने ये मांग किया है कि राइट टू हेल्थ हमारा फंडामेंटल राइट है और जब स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा तो फिर समाज अच्छा नहीं होगा। इसलिए पहली से लेकर दसवीं तक योगा साइंस यानी योग विज्ञान को अनिवार्य करिए सभी स्कूलों में, एक कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में इसको इंट्रोड्यूस करिए। भारत के कई स्कूलों में योग योग विज्ञान अनिवार्य रूप से पढ़ाया जा रहा है। पतंजलि के देश भर में जितने स्कूल चल रहे हैं वहाँ योग विज्ञान अनिवार्य है। ऐसे कुछ और भी स्कूल चल रहे हैं जहाँ योग विज्ञान अनिवार्य है, लेकिन न तो सीबीएसई ने योग विज्ञान को अनिवार्य किया है, न आईसीएसई बोर्ड ने किया है, न यूपी बोर्ड ने किया है। हरियाणा बोर्ड ने योग विज्ञान को अनिवार्य कर दिया है। दिल्ली दिल्ली में भी योग का अनिवार्य नहीं किया जा सकता। तो पूरे देश में जितने भी स्कूल हैं, चाहे वो राज्य सरकार के स्कूल हैं या केंद्र सरकार के स्कूल हैं या केंद्रीय विद्यालय हैं या सैनिक स्कूल हैं, जो भी हैं, उसमें योग विज्ञान को अनिवार्य किया जाए, स्वास्थ्य विज्ञान को अनिवार्य किया जाए और कौन से योग से क्या फ़ायदा होता है, नेचुरोपैथी से क्या क्या फ़ायदा होता है, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, कौन कौन सा योग करना चाहिए, दैनिक दिनचर्या कैसी रखनी चाहिए, इसको मैंडेटरी शामिल किया जाए। स्वस्थ भारत तभी बनेगा जब बच्चा बचपन से ही योग करना सीखेगा, योग के महत्व को सीखेगा, योग की प्रैक्टिस करेगा और जब स्कूल के सिलेबस में एक आपका सब्जेक्ट हो जाएगा योग विज्ञान, तो स्वाभाविक सी बात है जितने अध्यापक पढ़ाएंगे वो भी योग सीखेंगे। बच्चा घर में होमवर्क करेगा तो माता पिता भी योग विज्ञान के बारे में समझेंगे। भारत की नेचुरोपैथी, भारत की प्राकृतिक चिकित्सा को, भारत के आयुर्वेद को, भारत के योग को जन जन तक पहुंचाने का सबसे अच्छा तरीका है कि प्राइमरी के सिलेबस में और सेकेंडरी के सिलेबस में योग विज्ञान के नाम से एक अलग से किताब, एक सब्जेक्ट रख दिया जाए, एक अलग से किताब चलाई जाए, उस पर प्रैक्टिकल भी हो, उस पर कंपटीशन भी हो, उस पर लेख भी हो, उस पर लेक्चर भी हो, उसकी प्रैक्टिस भी हो। और बचपन में हम लोग करते थे, हम लोग पीटी वगैरह किया करते थे, लेकिन ये बाद में ऐसा हुआ है कि पूरी तरीके से योग को साइडलाइन कर दिया गया। योग योग विज्ञान अनिवार्य होगा तो नैतिक शिक्षा बढ़ेगी। जब बच्चा योग करेगा, योग सीखेगा, तो उसके अंदर जिहादी सोच नहीं आएगी। अगर बच्चा बचपन से योग करना सीखेगा, योग के बारे में पढ़ेगा, योग की पद्धतियों को समझेगा, प्राकृतिक चिकित्सा को समझेगा, नेचुरोपैथी को समझेगा, क्या खाना चाहिए, कब खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, ये सब सीख लेगा तो स्वस्थ रहेगा।
शरीर भी स्वस्थ होगा, मन भी स्वस्थ होगा, और जब स्वस्थ शरीर होगा, स्वस्थ मन होगा तो स्वस्थ विचार भी होगा। अभी आप देख लीजिए दुनिया भर की बीमारियाँ चल रही हैं हॉस्पिटल में, और हॉस्पिटल जो पूरे भरे हुए हैं, इसका सबसे बढ़िया तरीका है कि प्राइमरी और सेकेंडरी के सिलेबस में ही एक सब्जेक्ट डाल दिया जाए, योग विज्ञान। मैं देश भर में जितने भी योग के अलग अलग संस्थाएँ चल रही हैं, उनसे भी निवेदन करता हूँ, इसके लिए आवाज़ उठाइए, क्योंकि प्राइवेट संस्थाओं के ज़रिए योग को घर घर नहीं पहुँचाया जा सकता। अगर स्कूल के सिलेबस में एक योग विज्ञान किताब आ जाएगी तो योग पूरे देश में फैल जाएगा, कश्मीर से कन्याकुमारी तक, कच्छ से कामरूप तक हर घर में योग पहुँच जाएगा। जब योग की एक किताब रहेगी, फ़र्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, यानी पहले से लेकर दसवीं तक बच्चा लगातार योग को पढ़ता रहेगा, योग को सीखता रहेगा, योग के लाभ को समझेगा, तो एक बहुत जल्द ही पूरे देश में एक योग का पूरा माहौल बन जाएगा। ये जो लाखों करोड़ रुपए स्वास्थ्य पे खर्च हो रहा है, ये बजट भी कम हो जाएगा। जब लोग योग करेंगे, स्वस्थ रहेंगे, बीमार नहीं होंगे, तो हॉस्पिटल में जो भीड़ कम हो जाएगी। सरकार को अलग से और हॉस्पिटल बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सरकार को इतना ज़्यादा हॉस्पिटल के ऊपर खर्च नहीं करना पड़ेगा। अभी टैक्स पेयर का बहुत बड़ा जो टैक्स है वो हेल्थ के ऊपर जा रहा है, बीमारियों पे जा रहा है, बीमारियों को ख़त्म करने पे जा रहा है, जबकि योग से तो बीमारी होगी नहीं। योग से भी कहते हैं prevention is better than cure. तो योग विज्ञान अगर अनिवार्य हो जाएगा तो लोग अपने आप स्वस्थ रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, बीमार नहीं होंगे, बीमार नहीं होंगे तो ना डॉक्टर चाहिए, ना हॉस्पिटल चाहिए, ना फिर हॉस्पिटल में इतनी भीड़ होगी। सरकार को हर साल इतनी जो डॉक्टरों की कमी है उसको कमी भी नहीं करनी पड़ेगी। योग विज्ञान में मैंने ये भी कहा है कि बच्चों को बचपन में ही जब योग विज्ञान पढ़ा रहे हैं तो पतंजलि का, महर्षि पतंजलि का योग सूत्र जरूर पढ़ाइए। बच्चों को जो आप शारीरिक शिक्षा दे रहे हैं उसमें चरक संहिता भी पढ़ाइए, उनको वाग्भट जी की संहिता पढ़ाइए, उनको जो है महर्षि सुश्रुत की जो संहिता उसको भी पढ़ाइए, महर्षि शारंगधर की जो संहिता है उसको भी पढ़ाइए, महर्षि माधवकर की संहिता पढ़ाइए, महर्षि भाव भाव प्रकाश जी की संहिता पढ़ाइए। अगर हम एक एक किताब में, मान लीजिए कि हमने छठवीं से शुरू किया, छठवीं में हमने चरक संहिता पढ़ा दिया, सातवीं में हमने सुश्रुत संहिता पढ़ा दिया, आठवीं में हमने वाग्भट संहिता पढ़ा दिया, नौवीं में हमने पतंजलि जी का योग सूत्र पढ़ा दिया, दसवीं में हमने भाव प्रकाश संहिता पढ़ाई है, तो दसवीं आते आते बच्चा केवल योगी नहीं सीखेगा, बल्कि आयुर्वेद के जरिए, नेचुरोपैथी के जरिए, अपने खान पान में बदलाव के जरिए कई बहुत सारी बीमारियों का, अगर पहली बात तो बीमारी होगी नहीं और होगी भी तो वो उसका खुद ही इलाज कर लेगा। इससे देश के ऊपर बहुत बड़ा बर्डन कम हो जाएगा, टैक्स पेयर के ऊपर बहुत बड़ा बर्डन कम हो जाएगा। इसलिए मैं सरकार से निवेदन करता हूँ, देश के भी सभी सांसदों से निवेदन करता हूँ, सभी विधायकों से निवेदन करता हूँ कि आप भारत में योग विज्ञान को अनिवार्य पढ़ाइए, योग विज्ञान को अनिवार्य करने के लिए आवाज़ उठाइए। मैं आप आपसे भी निवेदन करता हूँ, इस वीडियो को सभी अपने सांसदों विधायकों के पास भेजिए, जो I S I P S आपके जानने वाले उनको भेजिए और सरकार से मांग करिए कि भारत में योग विज्ञान को दसवीं तक अनिवार्य किया जाए।
और पतंजलि के योग सूत्र के साथ साथ चरक संहिता को भी पढ़ाया जाए, भाव प्रकाश संहिता को भी पढ़ाया जाए, वाग्भट संहिता को पढ़ाई जाए, सुश्रुत संहिता को पढ़ाया जाए, नेचुरोपैथी को भी पढ़ाया जाए, आयुर्वेद को भी पढ़ाया जाए, योग विज्ञान तो पढ़ाना ही पढ़ाना है। इससे भारत स्वस्थ होगा और भारत पे जो इतना सारा बजट हो रहा है स्वास्थ्य के ऊपर, वो भी पैसा बचेगा।